मुझा पढ़ेंगे लूका रिचिस समचारा दिया पंद्रा उसका अठारा वाकिस से हम लोग निचे तक पढ़के जाएंगे मैं उठकर अपने पिदा के पास जाऊंगा और उससे कहूंगा हे पिदा मैंने सुर्ग के विरोध में और तेरी दृष्टी में पाव किया है मैं अब तेरा पुत्र कहलाने का योगिन न रहा मुझे अपना एक मजदूर समझ कर रिख ले वो उठकर अपने पिदा के पास चला गया परन्दू जब वो अभी दूर ही था उसके पिदा ने उससे देखा और उस पर थरस खाया अधा उसने दौड कर उसे गेले लेगाया और चूमा पुत्र ने उससे कहा हे पिदा मैंने सुर्ग के विरोध में और तेरी दृष्टी में पाव किया है मैं अब तेरा पुत्र कहलाने का योगिये ना रहा परन्दू पिदा ने अपने दासों से कहा अच्चे से अच्चा वस्त्र शीक्र निकाल लाओ और उससे पहिनाओ और उसकी हाथ में अंगुटी पाव में जूतिया पहिनाओ और एक मोटा बच्चना लाकर काटो कि हम खाए और आनंद मनाए क्योंकि मेरा ये पुत्र मर गिया था अब जीवी थो गया है वो खो गया था अब मिल गया है ये शुमसी ये द्रिश्टान्थ सारे मानवजातियों का विशे में बता रहा था ये किसी परिवार का अंदर का विशे नहीं बता रहा था ये पूरा मानवजाति जो कुडुम्ब है उसका विशे में प्रभू ने बता रहा था जो पिदा वहाँ पर था वो परमेश्वर पिदा है सर्ग में जो है जो दो पुत्र के विश्य में वहाँ पर जो है बताता है पहला पुत्र और दूसरे पुत्र और पहला पुत्र इसराईलियों का दर्शाता है और दूसरा पुत्र गेर इसराइली गेर यहुदियों को दर्शाता है सारे गेर यहुदि उस पर दर्शाता है एक दूसरा पिच्छर वहाँ पर उसका अंदर हम लोग देखेंगे कि जो गेर यहुदि को दर्शाने वाला चोटे बेटा पूरा खोएवे लोगों का एक दृष्टान्द है जो परमेश्वर से भटक गया है चाहे वो यहुदी हो चाहे वो युनानी जैसे मैं और आप आज यहुदी नहीं है परंदु हम ये शुपर कहे लोग यहां पर हैं विश्वास करता है तो यहां पर दो बेटे एक पिदाजी के विश्वे में बोल रहा है पिदाजी बड़े धनवान था उसमें से एक बेटे आकर कि उससे चोटा वाला लडगा कर पोचा है पिदाजी आपका संबती का मेरे लिए जो संबती का हिसा है मुझे दे दो मैं इसको ले करके चले जाने के लिए चाहता हूँ मुझे अपने हिसा चाहिए पिदाजी ने अपने बेटे को हिसा दे देता है वो जो हिसा जो उसके हाथ में मिल गया उसको ले करके वो कही चला गया बाइबल में लिखा हुआ है वो दूर देश में चला गया है और उसने पूरा पैसा उड़ाया मोज मस्ती किया है मोज मस्ती किया है और बड़े-बड़े कीमती चीज़ों को शायद खरीदा होगा रोज अच्छे-च्छे कपड़ा करदा होगा रोज बड़े-बड़े होटल से काना खाया होगा उस दंक से उसने उसका सारे संबत्ती को बरबाद करके रखा है अब उस पिदा से कोई रिस्ता नहीं है दूसरा देश में भी है लेकिन बाइबल में लिखा हुए अचानक उस देश में अकाल आ गया है अकाल आने के खारण वहाँ पर खाना पीना मिलना भी मुश्किल हो गया है किसी के हाथ में कोई भी पैसा नहीं है धनवान भी कंगाल हो गया ऐसा कंडिशन में उस देश में अकाल आ गया है अकाल आने के खारण इसके पास भी कुछ नहीं है और इसका शायद यदि इसका कोई दोस्त मित्र रहा होगा तो वो लोग भी कंगाल बन गया होगा इन्यवे वहाँ पर लिखा हुआ है वो कंगाल होने के खारण उसको खाना पीना भी नहीं मिलने के खारण उसने मजबूरी से उस देश का एक धनवान के पास गया है वहाँ जाकर के उसने उससे मांगा मुझे कुछ काम दे दो मुझे कुछ काम दे दो वहाँ पर लिखा हुआ है और वहाँ जाकर उस देश में तक नागरी के यहाँ काम में लग गया उसने उसे खेत में सुवर चराने बेजा तो उसने बोला कि मेरे पास तो और कोई काम नहीं है उस समय खेत में सुवर और बेड बक्रियों का बहुत बड़ा समय था वहाँ पर लोगों को संबती ऐसा ही गिना जाता था बहुत ज़्यादा किसी के पास शुषर है बहुत ज्यादा जिसके पास बेड़ है, बक्री है जानवर के किमती के अनसार उसके संबती को गिनाया जाता था खेत और जानवर इस तरह का बात है ये शुवर चराने वाला वेक्ती है इसके पास शुवर का बहुत बड़ा खेती रहा होगा इसलिए उसके पास गया तो इसने बोला कि देखो मेरे पास और दूसरा कोई काम नहीं है शुवर को चराने के लिए आप जाने के लिए चाहता तो जाएए इनके के खेत में चले जाएंगे ऐसे वहाँ पर देख रहा है वह उस खेत में चला गया सुरों को रखता था उसे बेड़ी उत्खंडा हुई कि वह उस फलियों से जो शुवर का रहे थे अपना पेट भरे और उसे कोई कुछ नहीं देता था उसने सोचा कि सुवर को जो काने के लिए देता है फलिया कम से कम हमको जो शुवर को खाने के लिए देता है फलियों से मुझे भी मिलेगा या फिर हम उसमें से लेके खाएंगे उतना ही खराब कंडिशन में वो हो गया था वहा गया तो बाइबल में बतलाता है उस फलियों से जो शुवर खा रहे थे अपना पेट भरे और उसे कोई कुछ नहीं देता था उन फलियों से भी उसका पेट भरना असंभव हो गया शत्रवाकी में परंद जब वह होश में आया तो उसने कहा मेरे पिदा के कितने ही मजदूरों को पेट भर भोजन मिलता है पर मैं यहां भूका मर रहा हूँ मैं उड़कर अपने पिदा के पास जाओंगा और उससे कहूंगा हे पिदा मैंने सुर्ग के विरोध में और तेरी दृष्टी में पाप किया है हाललुया मैं अब तेरा पुत्र कहलाने के योग ये ना रहा मुझे अपना एक मजदूर समझ कर रिक ले ये पॉर्शन मैं खास करके आज आपके सामने रिखने के लिए चाहता हूँ वहाँ पर सुवर खाने के लिए जो रिखा हुआ तब फलिया भी उसको नहीं मिला है तब जाकर कर बाइबल में एक शब्द लिखा हुआ ये शुने बताया था एक शब्द वहाँ पर लिखा हुआ है तब उसको होश आ गया है खोश आ गया बोलिये होश आ गया होश आ गया अभी कभी हम लोग को भी आभी होश आया बापरे बाप तो वहाँ पर उसने बोल रहा है कि उसको सुवर का खाना तक नहीं मिलने का स्तिदी बन गिया है, पेट पूरा खाली है, काफी दिन से परिशान है, और कहां जाएंगे, इस कंडीशन में उसको सामने एक भी दर्वाजा नहीं है बिचने का, अंदिम दर्वाजा भी बंद, तब उसने, बाइबल में येश्वी ने कहा तब उसको होश आ गया, बोले होश आ गया, होश आ गया, मुझे भी होश आना है, बोले मुझे भी होश आना है, हाललूया, तो ये होश आना उसका दूसरा एक शब्द पाब का बोध बोल ये पाब का बोध बाइबल में लिखा हुआ जब पवित्रा आत्मा आएगा तो वो हमें पाप का बारे में बताएगा पाप का विशे में बताएगा वो हमें पाप का बोध देता है इधर ध्यान दीजेगा नॉर्मल लाइफ में हमारे अंदर में जो हमने कभी प्रभू का पास नहीं गिया है ना हमने कभी प्रभू का वचन पर ध्यान दिया है ऐसे एक विक्ति का अंदर ये असंभाव है कि उसका अंदर पाप का बोध रहे या फिर कुछ ऐसा भी हो सकता है कि प्रभू का साथ में चलने वाला विक्ति रहा होगा प्रभू का साथ चलता था ये एक समय लेकिन बीच में पाप में चला गया है वो भी ऐसा बन सकता है उसका भी पाप के बोध चले जाता है पाप के बोध चले जाना means वो होता है कि दूसरे एक शब्द बाइबल में ही बताय हुआ है अंदक करन काम नहीं करना रस्पॉंस नहीं करना आपने कभी होस्पिटल में गया है या फिर आप अपने परिवारों में या किसी पडोसियों में या कोई बंदु मित्रों के बीच में आपने कभी देखा होगा किसी गर्म में गया है तो कोई पैरलेस दे लेकुवा मार करके पढ़ा हुआ पढंग में हाथ पैर दोनों नहीं चल रहा है जिन्दा है तो जिन्दा है सब कुछ नाक से दे रहा है जिन्दा है तो पूछिएगा तो जिन्दा जरूर है लेकिन हाथ नहीं इलता है पैर नहीं चलता है उनका होश चला गिया है बोध नहीं है जिन्दा है जिन्दा है परंदु काम करता है नहीं काम कर पाता है उसको मचड भी उसको काटिएगा तो मचड को काटने उसको मारने के लिए उसको सोचना पड़ेगा क्योंकि होगा नहीं दूसरा कोई बगल में बैटाएगा वही उसको मचर कुमारेगा वो ही कंडिशन है वो कंडिशन मनुष्री का दिल के लिए भी होता है हमारा हंदक करन भी ऐसा काम नहीं करने का सिटिवेशन में चले जा सकता है क्योंकि सचाई और पवित्रदा प्रेम न्याय और प्रभू का अनिंग्र हमारा अंदर से पूरा पूरा चले जाता है और हम परमेश्वर को आवाज सुनता है परंदू सुनने से भी हम नहीं पलचान पा रहा है सुनने से भी हम उस पर विश्वास नहीं कर पा रहा है सुनने से भी हम एक्षन नहीं ले पा रहा है हमारा मन के लिए समस्या बन रहा है हमारा अंदर में ये भावना तो है कि हम अच्छा चीज़ करें लेकिन नहीं हो पाता है सुनने से भी हम हर जाता है यहाँ पर बोल रहा है कि यह विक्ति का अंदर से पाप का बोध चला गया था लेकिन जिंदगी का ऐसा कंडिशन में चला गया तो वहाँ पर प्रभू का वचन बोलता है उसका होश वापस आ गया है दूसरा शब्द मैंने अभी आपको तुरंद बताया होशाना मतलब पाप का बोध पाप का बोध माल लिजे नींद में कोई चले जा रहा है कभी कभी ऐसे भी सुना है अमने भी सुना है रात में सो रहा था उड़के तिवारी कोल करके चला गया कोई गया तलाब के सामने बैटा हुआ है गीद गारा है तो कोई जाकर के खिलाया हो कहां गया तुम तो पढ़ंग में था तलाब के पास कैसे पहुंची गया होश में हो कहा है कैसे आगे इदर हमको नहीं मालूम बढ़ हम तो पढ़ंग में था आप इदर कैसे आ गया तुम इदर कैसे आ गया तुमको कोज के हम इदर आ गया समझ में आया खोश आना कहां जा रहा है कुछ पता नहीं चल रहा है मृतियू के पास जा रहा है कि जीवन के पास चले जा रहा है काम तो कर रहा है रोज रोटी भी चल रहा है लेकिन पवित्रदा का कोई लेना देना नहीं है जिन्दगी में कोई सचाई नहीं परमेश्वर से कोई तालूक नहीं खाओ और पियो मोज मस्ती करो कल जो होगा देखा जाएगा उस कंडिशन में जो अपना जिन्दगी को चलाना परमेश्वर को येक उद्देश है भले आपको नहीं जानता होगा परमेश्वर का पास आपके एक लाइफ का प्लान है आपका माता और पिदाजी के पास चाहे आपका कोई प्लान रहा ना होगा लेकिन प्रभु येश्व के पास आपके लिए एक पूरा-पूरा मास्टर प्लान है जिस दिन आप मरेंगे होस्पिटल में हो या गर्में हो आपको किस कैसा आपको कफन बनाना है कितना फीट गड़ा भी खोदना है कितना फूल भी डालना है ये शु को मालूम है इसलिए आपका मास्टर प्लान परमेश्वर के हाथ में है आप इसलिए सोचने आप और चिंदन करने के जरूत नहीं कि मुझे कोई नहीं है प्रभू आपका है प्रभू आपका है वो आपको जानता है आपको मालूम है परमेश्वर के वचन में लिखा हुआ बाल तेरे पकने तक मैं तेरा परमेश्वर हूँ बाल जब पकता है तो सुनता है बच्चे माबाप को छोड़ देता है कई जगा सब लोग नहीं बहुत जगा ऐसा भी सुनता है बच्चे माबाब को छोड़ दिया है परंदु परमेश्वर बोलता है शायद आपको बच्चे आपको छोड़ सकता है परंदु प्रभू आपको नहीं छोड़ेंगे यह कहावत ऐसे बाइबल में बोलता है इस प्रावर्ब है इंग्लिश में है If you carry the Bible If you carry the Bible, the Bible will carry you If you carry the Bible, the Bible will carry you यदि आप Bible को अपने हाथ में लेके चलेंगे तो Bible आपको भी लेके चलेंगे इसलिए यह Bible, मेरे पास यह Bible मैं तो यूज़ करके यह तो दूसरा Bible है हिंदी में इंग्लिश का दूसरा भी है यह मेरा दूसरा या तीसरा Bible है यूज़ करते करते मतलब यह हो गया तो रिखा हुआ है, फ्रेक नहीं सकता है गर पर है मेरे पास रहता है अहर दम 24 अवेर्स मेरे पास चाहे मेरा कुछ भी नहीं रहे यहा तक मेरा आज Mobile भी मेरे हाथ मना रहे पर अंदू Bible मेरे हाथ मेरे रहेगा चाहे मैं अपने स्टूडियो में रहे गर पर रहे लेटे या फिर हम अपने कमरे में रहे परमेश्वर का वचन आपको काता है उसके हातोलियों में आपको नाम अंगित किया हुआ है आपको नाम को परमेश्वर अपने हाथ में लिख करे का हुआ उसने अंगित किया है आप परमेश्वर के दृष्टी में अनमोल है प्रेश्यस है चाहे दुनिया में कोई आपको स्विकार नहीं कहे पर मेश्वर आपको स्विकार करेंगे हाललुया दावुद ने यहां तक इसराइल कर आ जाता दावुद ने कहा यहां तक मेरा मा पिदा जी मुझे छोड़ दे पर उन्हों मेरा यहोवा मुझे नहीं छोड़ता हाललुया इसलिए कई लोग टारगेट रखता है बच्चा बड़ा हो जाएगा इंजनियर बनेगा तो हमको खिला देगा कोई जरूरी नहीं है बच्चा बड़ा हो जाए और इंजनियर बने इंजनियर बनने के बाद आपको खिला दे यह तो सच हो सकता है बता एंजिनियर तो जरूर बनने का संभावना है परन्द वो खिलाएगा नहीं खिलाएगा वो दुनिया बताएगा आने वाला दिनाओं में परन्द परमेश्वर बोलता है आपका एंजिनियर वाला बेटा खिलाए ना खिलाए पर tuप करमे में आपको खिलाएंगे इसलिए बोलता है आप अपने जवानी में इसको एपने हाथ में ले ले को कोई काम नहीं चलता है हां चुमें पाइबल उठाने से भी धरतराता है और चस्मा के बिने नहीं चल रहा है ठीक है चस्मा तो आज कल तो बच्चे लोग भी लगा रहा है कोई बात नहीं चस्मा का भी काम नहीं चलने के एक समय आ जाता है बी-पी और शुगर हर तरह के बिमारी से लगबख अलविदा करने के कंडिशन में चले जाता है कोई बैटाएगा तो बैट जाएगा कोई चलाएगा तो चला जाएगा इस कंडिशन में हे प्रभू कोई प्रभू नहीं आने वाला उस्वा में और पूछेगा तु कहाते इतना दिन जरूर प्रभू उस्वा में भी स्विकार करेगा लेकिन फाइदा क्या पूरा जिंदगी में परमेश्वर को नहीं जानके बहुत सा अनमोल आशुशों को हमने खो रखता है इसलिए परमेश्वर नहीं कहता है अपने जवानी में अपने जवानी में अपने सरजनहार को याद करो अपने जवानी में जिस वक आपके पास पावर है, शक्ति है, जब सब कदम हो जाता है, हाथ नहीं चल रहा है, पैर नहीं चल रहा है, डॉक्टर का सहारे के बिना काम नहीं चलेगा, दो टाबलेट सुबह, दो टाबलेट शाम में, ऐसे कंडीशन में, अठीके ऐसे कम से कंडीशन में बाइबल ले लिजे क्योंगि आने वाला दिनों में दो टाबले टाबलेट से भी खाम नहीं चलने वाला तो क्या किजिए गा उसके पहले प्रभु बोलता है प्रभु का वच्रीन को आपको जीवन देता है प्रभु का बचन आपको जीवन देता है और शक्ती और चुटकारा देता है इसका अंदर आपके लिए जीवन रखा हुआ है मुझे सुनने वाले आज आपका पास यदि आपके पास बाइबल नहीं है तो कृबया कम से कम आज एक डिसिशन ले लिजे मैं एक बाइबल को खरीद लूँगा मैं आपको बोलूँगा बोलने के लिए चाहता हूँ यदि आज आप एक बाइबल को खरीदने के लिए प्लान में बना रहा है तो समझे कि आपके जिन्दगी का चुटकार का शुरुवात हो गया है चोटे चेट स्टेप से हम प्रभू के पास चले जाता है यह पूरा आशिश को खजाने को आप खरीद रहा है आज तो मोबेल भी मिलता है साट हजार असी अजार एक लाक मोबेल भी मिलना शुरू कर दिया है लेकिन यह बाइबल का दाम उतना नहीं है एक सो एक सो पचीस से एक सो पचास रुपया में मिल जाता है पचास रुपया में मिलने बाला बाइबल भी है इसको याद रखिएगा पचास रुपया में आप बाइबल खरीद रहा है तो आपका पूरा जीवन का आशिश को आपको कई जगा जाना है, जाने का रास्ता आपको नहीं मालूम है, किसी गेड की किताब है, मार्ग दर्शन देने वाला रोड मैप, तो आप उस रोड मैप पो करीद कर के जाएगा, तो आपको जगा पहुंचने के लिए ज़्यादा दिक्त नहीं होगा, यदि आपका पास रोड मैप नहीं रहेगा तो हो सकता आप भटक जाएगा बीच रास्ता में इसलिए प्रभू का रोड मैप आपके लिए है यह रोड मैप यहां के लिए केवल नहीं है अनंद जीवन तक सर्ग तक आपको ले जाएंगे परमेश्वर इसलिए जीवतों और मृधकों का चलेगा वो आपके संग चलेगा वो आपके संग चलने वाला परमेश्वर है हाललुया कई लोग ऐसे अंधाओ करके बोलता है कि सबकुछ मिध्या है ऐसा कुछ नहीं बहन सबकुछ मिध्या नहीं है everything is real सबकुछ वास्तविक्ता है हम ऐसे आख बंदर के बोलेगा आरे सब सबकुछ माया है बहुत आसान है ऐसे बोलना सबकुछ माया नहीं है everything is real सबकुछ reality है यह किताब रियल आप रियल है आप यह नहीं बोल सकता है यह पृत्वी माया है नहीं पृत्वी रियल है वास्तविक है वो हमें खाना देता है हम दान को खाता है खाता है सबकुछ यहा मेरे पिदाजी कितना बार हमको बोला कि ना जाओ बेटा बिटाओ ना जाओ यही पर रह जाओ। तुमने, हमने उसका बात को माना नहीं है। जब वरदस्ती गर से निकला है, पैसा लेकर भागा है। और मेरा पिदाजी के गर में कितना मजदूर है पेट बर के खाता है उसके बात में फेक देता है बहुत सा खाना उसका बच जाता है कितना सारा खाना उनका मजदूर को मिलता है या पर तो हम बेटे हो करके मर रहा है वो अपने पूरा गर के कहानी को याद कर रहा है पिदाजी को याद कर रहा है पिदाजी का मज़़ूरों को याद कर रहा है कितना अच्छा खाना और बोजन सुविदा मेरे गर में थे उसको चोड़ करके ऐसा वस्ता में मेरा अनाग्य का एरदा के कारण में आ गया और उसने ये लड़का यहाँ पर डिसिशन लेता है वहाँ पर बोलता है मैं अपने पिदाजी के पास वापस चले जाओंगा ये होश आने का बात ये लड़का क्या करता है मैं उड़कर अपने पिदाजी के पास जाओंगा और उससे कहूंगा हे पिदा मैंने सुर्ग के विरोध में और तेरी दृष्टी में पाप किया है मैं अब तेरा पुत्र कहलाने के योग्य ना रहा मुझे अपना एक मजदूर समझ कर रख ले जा उड़कर अपने पिदा के पास चला गया परंदू जब अभी दूर ही था उसके पिदा ने उसे देखा और उस पर तरस खाया अथा उसने दोड़कर उसे गिले लगाया और चूमा पुत्र ने उसे कहा हे पिदा मैंने सुर्ग के विरोध में और तेरी दृष्टी में पाप किया है मैं अब तेरा पुत्र कहलाने के योग ये ना रहा परंदू पिदा ने अपने दासों से कहा अच्छे से अच्छा वस्तर शीक्र निकाल लाओ और उसे पहनाओ और उसके हाथ में हंगुटी पाव में जूतिया पैना हो और एक मोटा बचला लाकर काटो कि हम खाए और आनंद मनाए क्योंकि मेरा ये पुत्र मर गया था अब जीवित हो गया है वाक हो गया था अब मिल गया है हाललूया एक दूसरा पॉइंट इसका अंदर से मैं आपको बताने के लिए चाहता हूँ वो है कि जब उसने मन में ये बोध आ गया तो उसने सोचने लगा पीछले जिंदगी को कहां पर थे और कहां से हम इस कंडिशन में आया है और उसने ये सोचने के समय में ऐसे नहीं विचार कि हब हम अपने पिदाजी के पास वापस नहीं जाएंगे अब हो गया सब बरबाद यही पर रहेंगे मरेंगे यही ऐसे नहीं सोचा है यहां पर यह बोल रहा है मैं अपने पिदाजी के पास लोट के जाओंगा और मैं उसका भावन में लोट के जाओंगा और मैं पिदाजी से मिलूंगा और पिदाजी से कहूंगा पिदाजी मैं सर्ग के विरोध और आपके विरोध में पाप किया है बोले मेरे पीछे पिदाजी मैं सर्ग के विरोध और आपके विरोध में पाप किया कितना विरोध यहां बोला? दो विरोध और पिदा जी के विरोध यही चीश मैं आपको बताने के लिए चाह रहा हूँ कि वो पैसा लेकर के सुर्ग से पैसा लेकर भागाता है क्या कहां से पैसा लेकर भागा जो जमीन में है जो पिदा जी उसके पिदा जी से पैसा लिया तो सुर्ग से कोई अका detected क्या नए अब पात किया तो लोट जाने का समय वो क्या पहले बोल रहा है आईसा उसने नहीं बोला है कि मैं पिदा जी आपके विरूद और सुर्ग के विरूद आईसे नहीं बोला फिर क्या बोला सुर्ग के विरूद और आपके विरूद तो मतलब उसने पाप किसके विरूद किया है पहले बोलिए किसके विरुद किया है परमेश्वर के विरुद पैसा किसे लिया था पिदाजी से पैसा लिया पाप कहा हुआ है परमेश्वर के सामने यही चीश बताने के लिए मुझे पवित्रात्मा आज बतायाने के लिए आमको बोला है आपको कि आप और मैं कोई भी पाप करे दुनिया में कभी नहीं सोचना है मैं इनसान के विरुद पाप कर रहा हूँ हर ये पाप मैं परमेश्वर के विरुद करता है माल लिजे मैं खोई वेक्टि अपने पदी को मारेगा तो किसको मारा है पत्नी पत्नी को मारा है इस वचन के अनुसार वो पाप किया है किया है किया है तो इस वचन के अनुसार वो किस के और किस के सामने पाप किया है पत्नी के सामने पत्नी को मारा इतना चार लड़ी की था उसको मार दिया इसलिए पत्नी के विरुद पाप किया है नहीं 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 आप परमेश्वर के विरुद किया है पत्नी को हम मारे परंदु हम पाप किस के विरुद कर रहा है परमेश्वर के विरुद तो हमको लोटना है इस पापों से बाहर निकलना है तो मैं आकर के पदी को अड़ाई सो रुपया के एक साड़ी खरी के देने से काम चलेगा क्या अरे तुमको हम कल मार दियाता न इतना हमको खाना के लाता बच्चों को देख बाल करता घर के खारा काम करता है तुमने ये इस तना चलड़ की हो और तुमको मैं आड़ाई सो रुपया काम साड़ी करीद के ला रहा हूँ खुश हो ना कल जो मारा है भूल जा ना ऐसे सेटिल्मेंट खरने से उपर से काम निकलेगा वहाँ दाग रहेगा कि नहीं रहेगा ये दूसरा दिन और नहीं मारेगा क्या मारेगा साड़ी स्पन के चले जाएगे दो दिन बाद उसी साड़ी पर खड़े ही रहने के समय मारेगा और वो लेगा साड़ी खोलो हमने तुमको साड़ी कर जित कर दिया क्या तुमको मेरे साथ मारोज को तो उसका पश्चता हुआ है यही आइसा वाले understanding से कोई प्रभू के पास नहीं जाएगा मुझे और आपको इस वज़न से ये बात समझना है हमने जो कुछ भी किसी को रिक्षा वाले हम से 10 रुपया मांगा है एक्स्ट्रा पांच रुपया में पहुंचाने वाला ता रात का टाइम तो बोला कि पंदर रुपया दीजिए हमने दोगो गाली उसको दे दिया है बचारा गरीब आदमी को गाली दिया तो हम उसको उपर न पाप किया है किसको उपर किया है इस वजन के निसार प्रभू का उपर किया है हमने ग्रिशा वाले को गाली जरूर दिया है परंदु हम परमेश्वर के सामने पाप किया है इसलिए बाइबल बोलता है हे परमेश्वर ये पिदा में सरग का विरूद और आप का विरूद पाप किया है दो सेटिलमेंट दो सेटिलमेंट अब कोई बोल रहा है हाँ ठीक है हम सरग का विरूद पाप किया ठक एको मारा चाटा पर, अपने बाई, बाई को मार दिया, अठा है, मा बोला बैटा उसको श्रमा करो उसको जाक में जाके मिलो, हम क्यों उसके मिलेंगे, हमने प्रभू से बोल दिया, हो गया है ना, काम चलेगा, काम चलेगा, यहां क्या बोल रहा है, मैं प्रभू के विरुद, मैं सर्ग के विरुद और आपके विरुद पाप किया है, दो काम वहाँ पर हो रहा की नहीं हो रहा है, दो सेटिल्मेंट हो रहा की नहीं हो रहा है, एक परमेश्वर के सामने वो अपने पापों को मान ले रहा है, दूसरा पृत्वी में जिसके सामने उसने पाप किया जिसके और उसने पाप किया है उस विक्ती से भी वो पाप अपने जीवन को अंगिकार कर रहा है केवल यहां भी नहीं हो रहा है केवल उपर भी नहीं हो रहा है उपर और नीचे दोनों हो रहा है समझ में आ रहा है लेकिन कहां से शुरू होना है कहां से शुरू होना नीचे से उपर चले जाएंगे नीचे से उपर जा सकता है क्या उपर से नीचे आना है पहले मुझे और आपको मालूम होना यदि हम अपने शरीर से इंद्रियों के दुआरा मूखे दुआरा, शारिरिक जीवन में, भाउदिक जीवन में, पारिवारिक जीवन में, काम के शेत्र में, उस्कूल और कोलेज में, जिंदगी के कोई भी शेत्र में, यदि हमने कोई भी पाप किया है दोगो मार्क ज्यादा मिलने के लिए दूसरा लड़का का लेकर करके हमने कौपी कर दिया है गलत सर्टिफिकेट बनाया नाउकरी के चकर में अट्मिशन नहीं मल रहा तो उल्टा सिधा लिखवा दिया है और वहाँ पर तो बैटा हुआ सब लोग हर तरह का काम करने के लिए टेबल के नीचे हाथ बढ़वाया बढ़ा दिया गूस लेकर करके अपने काम निकाल रहा है कौन देख रहा है परमेश्वर देख रहा है हाललूया हाललूया इसलिए हमको मुझे और आपको किस से हमारा सेटिल्मेंट करना है परमेश्वर से आपको क्लियर हो गया हाललूया हम जो कुछ भी करता है किसके विरुद करता है पर मेश्वर का विरुद और जो हमने प्रत्वी में किसके साथ करता है उसका नाम दिन आता है तो आप और मैं कुछ भी करता है तुरंद हमें मालूम होना है मैंने प्रबू का विरुद किया है मैं तोड़ी अपने पास्टर का विरुद किया मैं तोड़ी अपने पादरी के विरुद किया मैं तोड़ी अपने सिस्टर के विरुद बाई के विरुद किया मैंने प्रभू के विरुद पाप किया है हाललुया जब आप प्रभू से डरना शुरू करेगा तो बात बदलेगा स्राप का बंदन मिटना शुरू करेगा हाललुया प्रभू को डरना जिस वक्त शुरू करेगा रियली पाप का बंदन अपना जिंदगी से बाहर जाना शुरू करेगा उसी दिन से स्राप से मुक्ति का आरंब हो गया है मुक्ति करेगा